ये इमली की खट्टी मीठी चटनी जब दही बड़े के ऊपर डलती है ना तो उसका टेस्ट दो गुना हो जाता है। तो वही चटनी आज हम घर पे बनाएँ। Hello everyone, welcome to Jasvee's kitchen. आज हम बनाएँगे इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो चलिए शुरू कर लेते हैं। एक कप मैंने इमली का पल्प लिया है, जिसको मैंने इमली को भिगो के रख दिया था 10-15 मिनट गर्म पानी में। उसको मैंने छान के उसका पल्प निकाल लिया है गाढ़ा सा। उसको एक पैन में डाल दिया और डेढ़ कप गुड़ डाला है मैंने और उसको लो मीडियम फ्लेम पे पकाना शुरू कर दिया है जब तक कि गुड़ मेल्ट हो जाता है। इसको हम पकाते जाते हैं और फिर हम उसमें कुछ मसाले ऐड करते हैं।
ये कॉमन सॉल्ट है जो हम रोज़ यूज़ करते हैं। ये वन फोर्थ टीस्पून मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है। ये आधा चम्मच सौंठ पाउडर है। वन फोर्थ टीस्पून काली मिर्ची और ये ज़ीरा पाउडर है आधा चम्मच। अब सारे मसाले इसमें ऐड कर देंगे। आधा छोटा चम्मच मैं ब्लैक सॉल्ट यानी कि काला नमक ऐड कर रही हूँ।
ये एक छोटा चम्मच मैंने रोस्टेड खरबूजे के बीज ऐड किए हैं और एक टेबल स्पून यानी कि एक बड़ा चम्मच काजू टुकड़ा है जिसको रोस्टेड किया हुआ है और एक टेबल स्पून ही किशमिश को ऐड कर दिया है। अब इसको पकाते जाते हैं। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। इसमें नट्स भी हैं और सीड्स भी हैं। बहुत ही tasty बनती है ये चटनी। अब इसमें मैंने एक केले को राउंडल्स में कट करके ऐड कर दिया है। जैसे शादियों में मिलती है ना चटनी, ये वैसी बनेगी, बहुत ही tasty है। इसको बहुत ज़्यादा गाढ़ा मत करिएगा क्योंकि ठंडी होने के बाद ये और गाढ़ी हो जाती है। तो ये देखिए, बहुत ही नाइस, बहुत ही थिक, अच्छी सी कंसिस्टेंसी वाली चटनी रेडी हो गई है। आप चाहे इसको भेल के ऊपर डाल के खाइए, चाट के ऊपर डालिए या फिर दही बड़े के ऊपर डालिए या फिर समोसे के साथ खाइए, ये सभी तरह बहुत अच्छी लगती है। गैस को बंद कर देते हैं और चटनी हो गई है रेडी। अब हम इसको एक बाउल में डाल देते हैं और फिर ठंडी ठंडी इसको सर्व करिए, किसी भी तरह सर्व करिए, बहुत tasty लगती है। तो ये बनाइएगा, अपनी फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। Please like, share and subscribe my channel. Thank you for watching.